हेलो फ्रेंड आज का जो हमारा वीडियो है वो है 5S मेथेडलोजी जिहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 5S मेथेडलोजी पे वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूंगा अगर आप लोगों ने अभी थक हमारी चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो है about inventory के लिए का करने के लिए उनको और आगे बढाने के लिए स्टेम करते इसे हम अगड़ाने केоном пойmore करते हैं कि जरूरत की जो चीजे होती है हमारी इंडस्ट्री में जो कुछ चीजें जरूरत की होती है कुछ चीजें जरूरत की नहीं होती है जिनके इस तमाला में इंडस्ट्री में नहीं करते हैं तो उनको shorting करके मतलब उनको अलग अलग जगाओं पर व्यास्तित करने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम shorting कहते हैं simplifying कहने का मतलब होता है दोस्तों हर एक वस्तु के लिए अपनी एक जगा होनी चाहिए वह सिस्टेमेटिक तरीके से होना चाहिए जो की यूज करने वाले जो भी हमारे equipment है वह अपने अपने जगा पे होने चाहिए और वह सिस्टेमेटिक में order में कहने का मतलब है कि हर एक चीजें अपनी जगा पे होनी चाहिए अगर हमारे workers हमारे technician अगर एक hammer को अगर ढून रहे तो वह hammer जो है अपनी पर्टिवलर जगा पे होनी चाहिए तो इस तरीके से हम अपना जो second जो हमारा methodology है simplified तरीके से हम अपनी इंडस्ट्री के जो product quality है और safety है कहीं न कहीं हम उसको आगे improve कर सकते हैं तिसरा जो हमारा methodology है systematic systematic कहने का मतलब होता है दोस्तों कि जितने भी equipment जिनका इस्तमाल हम इंडस्ट्री में करने वाले हैं उन सभी को daily cleaning के recording से systematic way में हमें रखना चाहिए ताकि इस्तमाल के समय में वह सारी चीज़े हमें as per time के recording से हमें वहां पर available हो सके तो यह हमारा तीसरा methodology है चाहता जो methodology है वह हमारा studization कहने का मतलब होता है दोस्तों कि इंडस्ट्री में जितने भी हमारे act and law या जो हमारे rules बने हुए हैं जिनसे कहीं ने कहीं हम हम अपने इंडस्ट्री के जो product quality है या कहने का मतलब जो safety implementation की जो बात आती है उसको किस तरीके से हम वहां पर implement करवा सकते हैं कैसे उसको और बढ़ा सकते हैं तो जो हमारा चाहता जो methodology होता है वो होता है लास्ट जो हमारा methodology होता है वो होता है sustaining कहने का मतलब होता है दोस्तों कि जितने भी हमारे जो पिछले हमने जो methodology पढ़ा है या जो हमारे जो rules बने हुए हैं उनको हर जगह पे implement करवाना और उसको time to time पे rewind करते रहाना कि वो सारे चीज़ें उसी way में हो रहा है कि नहीं हो रह है इन सबी चीजों के लिए जो हमारा last methodology कहता है sustaining के माध्यम से हमें अपने सारे product activity को और जो product quality है safety है उनको बढ़ावा देना है तो यह रहा दोस्तों हमारा overall हमारे 5 methodology जो कि हम एक industry के लिए इस्तेमाल में करते हैं आयो आपको हमारा या वीडियो पसंद आया होगा